आप सबको मेरा नमस्ते अभी मैं आपको भाग दो बताऊंगी कि 45 बिंदू क्या है से ग्रॉस करेके और हम लोगोंने जो आई सी मतिरियल बनाया हुआ तो उसमें वापस आपको लेके जाते हूं तो अभी है आपके जो 33 वा पॉइंट है वो है सीशु को दूसरे स्थन से दूद लाने से पहले मां को एक स्थन से पूरी तरह स्थन पान करना चाहिए तो यह एक अच्छा सा बिंदू है बहुत महत्वाका है क्योंकि क्या होता है क यह जो आगी का जो दूद होता है वो उसमें पानी की मात्रा और प्रोटीन की मात्रा ज्यादा होती है जो पीछे का दूद होता है पीछे का दूद बहुत गाड़ा होता है जितना वो गाड़ा दूद बच्चा पीएगा वो गाड़े दूद में होती है चर्बी वसा और उसका जो दिमाग है वो भी बहुत तेज होगा तिक है आपको उस पर बहुत ही ध्यान देना है ठीक है यह जाचने के लिए कि क्या उसने शीशे को एक स्टन से पुरी तरह से पिलाया या नहीं मा को अपने हाथ से उस तन से दुद निकालना चाहिए नो बहुत टाइम क्य आपकों है उसको दूसरे स्टन से लो जासती है कि यह मेरा ज्यादा बर्रवा थो अभी मुझे दूरं तबी यह भी देना है तो वो क्या करतीकी पूरा एक तरफ से वह दूद्स खाली नहीं करती है और तुरन्त जल्दी में वह दूसरी तरफ बुछे को बिलाती है ठीक हैं तो यह नहीं होएं इसलिए अम कैसा फ़ी चाचना ढीर है मा को करना बहुत ज़रूरी है उसमें हम लोग क्या बताते हैं कि मा को क्या करना है कि उसका जाचना है कि यह जो दूद आ रहा है वह पतला पानी जैसे आ रहा है कि घाड़ा आ रहा है अगर घाड़ा दूद आ रहा है तो वह बहुत स्पीड से आ रहा है कि धीरे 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 दो तीन बिंदू आ रहे मतलब पीछे का जो अपका दूद है वो कतम हो गया तो मा को आपको सिखाना है कि वो जड़ा जाचे तो उसमें भी वो जो टेक्नीक है जो आपने पहले सिखी होगी कि उसको अमलब गोलते है प्रेस, कंप्रेस, रिलीस तो मा को क्या करना है कि चाती को अपने स्टन है उसको चाती की और दबाना है पीछे के और फिर उसको अंदर की और दबाना है और फिर से छोड़ना है तो मा को अगें वापस क्या करना है कि स्टन को चाती की और अंदर की और दबाना है उसको फिर कंप्रेस करना है और उसको तो उसको बोलते हैं प्रेस, कम्प्रेस, रिलीस, मा को बिलकुल उंगली स्थन पे ऐसी हिल्ली नहीं चाहिए, उसको उंगलिया है वो सिर्फ दो उंगली दूर होनी चाहिए, और वही पे जहां पे अरियुला है वहां पे उंगली होनी चाहिए, सिर्फ अगर निपल पे उससे भी उसका निकलेगा नहीं तो आपको ध्यान में रखना है कि उसका जो उंगलिया है वो और पीछे की तरफ दबाके वो प्रेस कंप्रेस कर रिलीस कर रही है तो वह कैसे दूद निकालना वह भी जरूरी है कि उसको जाचना है तो चलो देखते हैं कि यहां पर क्या जैसे बचे ने यहां पर दूद पिया तो यह हाथ से अभी वो थोड़ा दूद निकालके पूरा स्थन खाले हो आएकर नहीं वो यह स्थन जा चागी यदि स्थन से पतला पानी जैसा दूद निकलता है या फिर स्थन से घाड़ा दूद अच्छे से भैता है तो उसका मतल 34th point 35th point में क्या आता है कि मा को शिशु को दोनों स्थन से पूरा दूद पिलाना चाहिए जो प्रोटीन से भरपूर पतला पानी वाला दूद है जो पहले आता है और वसा जो भरपूर घाड़ा दूद है जो बाद में आता है ठीक है क्योंकि प्रोटीन भी जनते तो मा को आगे का और पीछे का घाड़ा दूद तोनों ही देने चाहिए ठीक है सचू के विकास के लिए और पीछे का दूद दूद जरूरी है एक स्थन से पूरी तरह से सपान कराने से के बाद ही शीचू को दूसरा सथन दियाम़ा ज़ता चाहिए यदि शीश ba ji भ यह stun offer करना है, बच्ची को सोचने दो कि उसको भूक लगी है कि नहीं लगी है, आपको तो वो stun देना ही है, अगर भूका होगा तो बच्चा लेगा, भूका नहीं होगा, तो बच्चा stun नहीं लेगा, बहुत टाइम ऐसा होता है कि बच्चे ने ये बाजू भी पिया, दूसर करना है, ठीक है, मा को दूसरी स्तन से पिलाने से पहले शिशु को धकार दिलानी चाहिए, ऐसा करने के लिए मा को शिशु को अपनी गोद में आराम से बिठाना चाहिए, फिर शिशु के जबडे को अपने एक हाथ से पकड़े, दूसरी हाथ से शिशु की पीठ को पकड़ दो से तीन मिनिट में शिशु को धकार आएगी शिशु अपनी आखो आखे भी खोलेगा ठीक है तो यह कैसे यह भी उसकी पूरी टक्नीक है कैसे बच्चे को दूद पिलाना है तो यह है आपका क्यों शिसका बचक्या को अईसे बीठाना है उसकी अ उसका जो हाथ है वो यह जो जाए जड़ना है और यहां पर पकड़ को तो आगे की तरफ लाना है शो करें है जो हात आफ पीठ पर आना चाहिए अपको तप तपने की बेल ठीक है तो यह अगर बिठाने की पूजीशन में अगर आप धकार देंगे तो बच्चा तुरंत ही आख भी कुलेगा और घकार भी तुरंत ही निकलेगा यह बहुत अक्सीर है उसको यह बच्चा निकलने कालज बहुत सारी मदूस क्या करती ही? कि वो ऐसे लाती है अगर ऐसी लाई तो क्या होगा? बच्चा वो सो जाएगा मा भी सो जाएगी, बच्चे कभ पेड्वी नहीं बरेगा, बच्चा सो जाएगा, ठीक है, तो आपको इसको अबी ऐसे मत रकार दीजिए, आप उसको बिठा के रकार देगे, तो आपको पता चलेगा कि बच्चा कितना तुद पिता है, वजन बढ़ाना है फटा-फट, ठीक नेन्हेक्ड पषा हात पड़ो तो फर सव गया एंव तो आफे खेमा ना वान पड़ो प्लाया है वह सोता रहे गया मा ऐसे बैठी रहेगी तो ठक जाएगी तो फंद्रा बीस-30 मिनिट में उसको खतम करना है तो यहां पर क्या होता है कि अगर बच्चा सो गया तो आपको पीट पे थोड़ा उसको गुद्ध करना है उसके पेर पे तोड़ा गुद्ध करना है यहां पे जैसे आप उसको बैठने की स्थिति में रखेंगे तो तुरंत ही वह आख भी कुलेगा और वह बच्चा दूद्ध के लिए वापस वह रेडी हो जाएगा ठीक है यदि शीशू केवल निपल से जुड़ा है या स्तनपान करते समय वह सो जाता है तो मा शीशू के मूँ से स्तन को निकालने के लिए अपनी साफ छोटी उंगली उसके मूह में डाल सकती है तो यह पॉइंट इंपॉटन्ट है यह वाला जो पॉइंट है इसमें क्या पताया है कि अगर बच्चे सिर्फ निपल उसके मूह में गया है या तो बच्चा सो गया है और पकड़ के सो गया है तो आपको बच्चे को खीचना नहीं है क्योंकि खीचेंगे तो क्या होगा कि मा की जो निपल है वह पर उसको घाव हो जाएंगे तो आपको बच्चे के मूह में मा की जो साफ उंगली है जो यह वाली उंगली यह चुटी वाली उंगली मा को बोलो कि बच्चे के मुह में डाले और उसका पूरा जो वैक्यूम है उसको रिलीज करना है अगर मा उसके मूह में उंगली डाल के वो मूह खुलेगी तो तुरंता ही बच्क बच्चा के मूह में स्टन चोड देगा भी अगा है तो वो आपको ध९ान में रते हैं कि बच्क को कैसे स्टन से निकालना और सिर्फ दो टाइम में निकालना या तो बच्चा निपल पे लाच है या तो बच्चा सो गया है अगर बच्चा अची तरह दूद पी रहा है तो आपको उसको तन से निकलने की जरूरत नहीं है बच्चे को पीने दो जितना पीना है उसको पीने दो ठीक है इससे शीशु का बंद मुझ खुल जाएगा और मा असानी से शीशु के मुझ में से अरियुला निकाल सकती है दूसरा पॉइंट है कि यदि शीशु की नाक मा के स्तन से कसकर दबी हो तो मा दीरे से शीशु की गर्दन को बाहर की और खीच सकती है ताकि शीशु की थुड़ी मा के स्तन में जादा जाए और शीशु का माथा मा के स्तन से दूर हो जाए ठीक है तो यह क्या है कि क्या होता है कभी-कभी अगर बच्चा ऐसा सीधा बिल्कुल सीधा मा के स्तन पे आता है माक बताना है कि अगर बच्चे को आप ऐसे लाएंगे तो उसका नाक से हमेशा दूर रहेगा तो वह तो पहले वह सलाह दिनी है लेकिन अगर वा को बोड़ो कि scorah की खरोड़ी कर बाल के वह बिभसे को बाहर होगर की तरफ करें अको बहुताईग मुढल गी तो Bernard घरन दसे तो मदाया है कि नाग जाया है क्या करना है तो यहां पर मैंने दिखाया हुआ है कि यहाँ पर उसका नाख दब रहा है दूश्रा एक बात आपको बता देती हूं कि जब बच्चे का नाख दबता है तो नाक ऐसे दबता है तो बच्चे का नाक बन नहीं होगा आप भी ट्राइब कीजिए आप अपी आप दबाएंगे तो आपका नाक जो स सब्सक्राइब द्रक्राइब और ये जिए इंच्टा ख़राे लारे तो इसे स्वाइब की ज्यादा चिंटा तो इसे जिए अ Our की प्र Ste तो शिशु के गाल गोल और भरे होए दिखने देंगे। अगर बच्चे के मुठ में अच्छी तरह से नीचे बीद और अच्छी तरह डबा रहा है तो तो रहत दियारकी गाल उर स्थे तो धीयानलेश दिखाती हूँ कैया गलति है? तो अगर वो गालों में कोई गड़ा नहीं हो अगर बच्चे को लाचिंग ठीक है तो उसके गालों में कोई भी गड़ा नहीं होगा शिशु दूद को तेजी से निगलने की आवाज नहीं करेगा, दूद निगलने के समय शिशु का जबड़ा धीरे-धीरे और सपस्ट रूप से नीचे की और जाता हुआ दिखेगा, तो अगर अच्छी तरह से मूँ में दूद जा रहा है तो धीरे-धीरे वो निगलेगा, अच्छा उसका जो गाल है उसके भरे हुए होंगे, आपको निगलने की आवाज दिरी-दिर आएगी, ठीक है, अगर अच्छी तरह लाच नहीं है तो फटा-फट वो सक करेंगा, और आपको निगलने की आवाज भी नहीं आएगी, ठीक है, तो जड़ा ध्यान में रखना ह तो आपको देखना है कि क्या प्रॉब्लम है, तो उसका मतलब है कि शीशो सिर्फ निपल से दूट पी रहे है, अगर सिर्फ निपल मुँन में है तो बच्यको गड़्डे पढ़ेंगे, शीशो के मुँमें अथ के नीचले हिस्से के मुकाबले अरिला का उपरी हिस्सा और फिर शिशू के होट और ठुड़ी पूरी तरह मा के स्थन में नहीं लगे हैं, इसका मतलब यह जो होट और ठुड़ी है जो मा के स्थन में खुपनी चाहिए थी, वह खुपी नहीं है, थोड़ी दूर है, इसलिए बच्चे के मुँँ में जितना जो निजे का एरुला ज ज्यादा मुह में गया है वो तीसरा है कि बच्चा जो होट और उसके ठुड़ी जो खुपनी चाहिए स्थन में वो खुपी नहीं है तो यह दूर है इसलिए खड़े पड़ रहे है तो यह तीन पॉइंट आपको ध्यान में रहा है कि जैसे बच्चा अपने एक्जामिन किया जाच्या और यह प्रॉब्लिम है तो आप को पता होना चाहिए कि क्या प्रॉब्लिम है उसका प्रॉब्लिम का solution निखलना है हर चोवीज गंडे में मां को 10 Сे 12 बार सतन पान करना चाहिए तो चोवीज गंडे में कितनी बार 10 से 12 बार और चाहिए एकए Bringing at तीन से चार बार बच्चे को दूद पिलाना चाहिए सिशु को चो मेने तक किवल चान पान कर दो कित़ को माने कements consider छू माने के बाद दो साल की उम्रह तक पूरा कहार के साद़ कुष्ध Breaking करेंज चाहिए च्रपान चाहिए तो यह एंसको बताना है जबाजा है कि 6 मने तक सिर्फ आपका ही तूद बहुत रोई बाइशी से बठीजों तो ताइम जो है दूसरा हथ으ते ह चछटवा सपता में, और तीन महीने के उम्र में बच्चे की जो उचाई है, वो फटाफट बढ़ती है, बच्चा तेजी से बढ़ता है वो टाइम में, बच्चे को भूग जादा लगेगी, बसक्त बच्चा जादा दूद मांगेगा, तो मां पोलना ढ़ना है थैद डूद तो आएगा तो जादा बार रखाएगी कि यह टाइम में उपर कर दूद नहीं चाहलू करना है यह मैने तौब निखालनेद कि आहां कशल बता देया है कि फॉसल दूद निकालना है इसस door निकाल न के है कि बंदलब दो उंगली दूर आपको स्थन पकड़ना है और प्रेस एक बढ़े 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 ग्राफिक स्पीड दिखाए देंगे आपको और मदर को भी अच्छा रहेगा उनको बताने में आपको सुवीदा रहेगी स्तनपान चार्ट के बारे में बताने वाली हूँ जैसे आपने 45 पॉइंट के चार्ट तो देखी लिए है लेकिन एक दूसरा चार्ट हम लोग ने बनाया हुआ है आपको बहुत ही पसंद आएगा अच्छी यह चार्ट आप या अंगनवाडी या आपका अगर क्लिनिक है कही प्रट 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 नहीं है तो यह जो यहां पर हम लोगने दिखाया हुआ है कि साबून से हाथ दोना तो मा को यह पता होना चाहिए कि साबून से हाथ कभी दोना है तो खाना बनाने से पहले बच्छे को दूद पिलाने के पहले, सुचाल लग के उपयोग करने के बाद, सिशू के साफ करने के बाद, सिशू को खाना किलाने के पहले, तो यह important है कि साबून से हाथ दोना है, definitely breastfeeding के पहले, स्तनपान के पहले तो दोना ही है उसको, दूसरा वाला यह जो चार्ट है, यहा बच्चा है, जैसे तुरंत ही वो जैसे पैदा हो रहा है, मा के शरीर पर रखना है, ठीक है, सेजेरेन बच्चा है, सर्जरी से हुआ है, या नॉर्मल बच्चा है, दोनों बच्चों को मा के स्तन पर तुरंत ही रखना है, ठीक है, बहुत सारे ऐसे कल्च्छों होते हैं, व यह आपने मेरे एक session में देख लेया है वो golden hour वाला जो है पहले घंटे में बच्चे को मा का दूद देना है जितना जल्ली हो सके मा को मा को अपना दूद देना है यह जो चार्ट है यह वाला चार्ट जन्म से चाह मईने पूर्ण होने के तक केवल स्तन पान तो यह बहुत easy सर exclusive breastfeeding का चार्ट दूसरा वाला चार्ट है कि यह बहुत अच्छी थोड़ा से science हम लोग ने समझाया हुआ है तो यह अप मा को समझा सकते कि यह वाला जो है यह यह दूद की factory है यहां पे और दूद की factory यह जो पेशिया है वहां से दूद बनता है और बहार की जो पेशिया है पेशियित कंसा हर्मों काम करता है धुद बौध बनाने के लिए प्रोलाक्ट निकला करता है आपको ऑक सीटोसहीन की ज़रूरत है तो यहां पर भी दिखाया हुआ है कि प्रोलैक्टिंग और ऑक्सिटोसिन की मात्रा कैसे बढ़ेगी, especially प्रोलैक्टिंग की, तो जैसे वो बच्चा चूचना चालो करता है, तो प्रोलैक्टिंग की मात्रा बढ़ती है, उसे वो दूद बढ़ता है, ठीक है, आपको यह भी बढ़ता होट निपल के उपर आए, और नीचे का होट है वो अरेला के बार्डर पर आप आए, अगर बच्चा यहां से दबाएगा तभी वो दूद बाहर निकलेगा, तो आपको दिखाना ज़रूरी है, कई मां को यह प्रोब्म पूछती है कि अगर मेरा ब्रेस चोटा है तो दूद आएगा तो नहीं, तो आपको यह बताना है कि यह जो नलिया है, यह जो पेशिया है जहां से दूद निकलती है, वो बिलकुल सही नंबर में है, सबके शरीर में उसके नंबर लगपक एक होती है, एक ही मातर में होता है, बाहर की जो है, यहां पे चर्बी होती है तो उसमें अगर ज्यादा चर्बी हो गई तो ब्रेस्ट बड़ा चोटा हो सकता है ठीक है लेकिन नलिया जो है यह जो पेशिया है सब में बराबर एक ही मातरा में होती है लगबाग दूसरा यह वाला है कि बताया हुआ है कि रात में संपान कराने की ज्यादा ज़रूरत है क् अगर बड़ाना है तो भच्छो को रात में दूद पिलाओ ठीक है यह जो वाला है यह वाला है यह संपान के लिए भिनन पकड तो कौन सी कौन सी पकड आपको मा को यह सारी पकड सिखानी निदिखानी है इस्पेशली, cross cradle pocket जो मेरी फिरिट है, football pocket भी है, cradle भी है, एक तरफ लेट कर सनपान कराने की पकड है, ठीकाल लगा कर सनपान करने की पकड है, तो यह सारी अलग-अलग पकड है, ठीक है तो आपको ध्यान में रखना है, cross cradle hold तो डिफने दिखाना ही है, त्यूंकि उसे हम मैं इससे बच्छे को घंप कर आना है मैं अगले साय में बता आधा है कि कैसे देटी को फूरा आना है कि इसमें मैं देट almost sound anything अगर सिधे हैं तो इतना दूर पकड़ना है वह भी मने दिया हुआ है तीन उंगली दूर पकड़ना है बहुत नजदिक से पगड़े कैं तो बच्छे को सिफ निपल लाचिंग होगा। तो यह हो गया आपका इस तन को पकड़ना यह है अभी मूग की पकड़ तो मूग की पकड़ में ब्लैचिंग के जो इंपॉर्टन पॉइंट से हो यहां पे दिये हो है बहुत बड़ा सा A3 का चार्ट आपको बनाना है और अच्छा क्वाइटर का पेकर लेकर अगर दूसरे सतनपान के अन्या महत्वपुर्ण बात है तो मतलब दोनों बाजू पिलाना है पीछी का दूद पी देना है धकार कैसे देनी है अच्छा सो गया तो कैसे उसको उठाना है ठीक है अगर बच्छे का नाक दब रहे तो क्या करना है तो यह सारे जो दूसरे जो लगबग आठ बार रात में चार बार लगबग बार दससे बार बारा टाइम देना है बचे को यह पहले दो मैंने में अच्छी कि बाहरे थोड़ा थोड़ा कम हो जाएगा ठीक है यह थी एफित से दूद निकालना तो कैसे कौन सी परिस्थिती में आपको हाथ से दूद निकालना है और कैसे दूद बढ़ाना यह भी मैंने दिखाया हुआ है तो यह आप एक बार पढ़ेंगे चार्ट तो आपको इजी हो जाएगा कि कैसे मा को सिखाना है और फिर एक बार कप से संट का दूद प्लाने का तरीका तो आपको ध्याना कि यह देखें आप उपर के होड़ पर वाटी रखी हुए तो उपर के होड़ से बच्चे को पिलाना है नीचे के होड़ पर वाटी मत रखिए ठीक है और यह सारे फाइदे भी है कि उसके फाइदे क्या है कभी कभी आप कप से दूद पिला सकते हैं जब बच्चा लैच नहीं करा है तो आप मा अपना दूद निकालके लैच करा सकते हैं ठीक है नवजाज शीशु के पेट की क्षमता तो यह मतलब यह चार्ट भी बहुत सुन् पेट की तीश्रे और चौते दिन थोड़ी उसकी साइज बढ़ती है धीरे-धीरे करके उसकी साइज बढ़ती है तो पहले दो दिन माँ को बताना है कि 5 ml भी आये तो काफी है बच्चे के लिए तो नो बाजु निकाले कर तो 5 और 5-10 ml आएगा तो उस बच्चे के लिए व चार्ट हमने बनाया है, यह है कि अगर बच्चा बहुत चोटा है और लाच बतलब उसको ज्यादा ताकत नहीं है, तो उसको कैसे हम लोग SST supplementary suckling technique कैसे करनी है, तो यह यहां पर दिखाया हुआ है, कि अगर बच्चा बहुत चोटा है, तो हम लोग बच्चे को स्थन पर रख चूशता है, तो बच्चे मा का दूद भी बढ़ता है, तो यह आपको ध्यान में रखना है, यह हम लोग जनरली NRC में करते हैं, ठीक है, यह एक दूसरा चार्ट है, केम सी का है, तो केम सी का तो अपने टुटॉरल दिखाये हुआ है, तो मैं इसमें डीटेल में नहीं ऐब चार्ट आपको भेखने है, तो आपको ध्यान में रखना है कि दोनों टाइम पर चार्ट यह यह वाला मैने पूरे होने के बाद स्तंपान के साथ पूरा कहार भी दिया जाना चाहिए तो यह छे माने के बाद बताया होगा है कि स्तंपान तो चालू रखना ही है लëकिन फिर पूरा कहार करना हुब और पूरा कहार की टुटॉस तो आपने देखे ही है तो यह है अपका assigning स्तन्पान का चार्ट मैं उसकी लिंक आपको रखोंगी गूगल ड्राइब पे तो वो पी एंजी वाले चार्ट है वो हाई डेफिनेशन में आपके बहुत अच्छे आएंगे त्री चार्ट पे ठीक है लेकिन ध्याम में रहें कि एत्री साइज होनी चाहिए पेपर कॉलिटी अच्छे होनी चाहिए ठीक है तो यह हो गया आपका स्तन्पान का चार्ट थीक है धन्यवाद कार्ट है